हेलो व्रीवाद वेलम बैक टू मैं चैनल तो आज मैं आप लोगों के साथ एक रिवेस्टीड वीडिओ शेयर करने जा रहे हूँ जिससे मेरे फ्रेंट ने मुझे बोला कि मैं ये वीडियो जरूर सेयर करहूं तो ये वीडियो है बेबी मसाज के ओपर कि मैं कैसे अपने बे तोसे मेरे तार प्रस्व छोटा है कि जम आलते हैं. मैं अरफ आजी चोटा है और करिशन, की खोड़ी है. तो यह बहुत easy massage है बहुत अच्छी है और सबसे ज़री बात मैं यह कहना चाहूँगी कि जिस दो ingredients को जो मैं use करती हूँ massage के लिए उससे बेबी जब बड़े हो जाते है तो उनके body पे जो बालों की growth है वो बहुत कम हो जाती है और जो hair जो आते हैं वो बिल्कुल ही आपने द बड़े होते हैं तो आपके baby के body पे बिल्कुल बाल आपको बिल्कुल कम नजर आएंगे तो ऐसे आप देख सकते हैं कि मेरे हाथों पे बहुत ही कम hairs है क्योंकि मेरी भी massage बिल्कुल ही उससी style में ही हुई है तो इसलिए मुझे जो waxing है महीने में चार महीने में मैं एक बार कराती हूं मुझे ज़रत नहीं पड़ती क्योंकि मेरे body पे hairs नहीं है तो friends आईए मैं आप रोगो के साथ ये शेयर करती हूं बहुत ही अच्छी massage क्रिशी भी बहुत excited है तो चलिए start करते हैं जादा बातना करते हुए तो friends ये देखें ये यहाँ पर मैंने थोड़ा सा आटा लिया है एक रोटी जितना आटा मैंने इसमें लिया है इसमें कुछ भी एड नहीं करना है सिर्फ वाटर एड करके इसको गुंद लेना है तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आटा गुंद लिया है इसमें म मैं हलका सा मेल्ट कर दूंगी तो फिरिंट मसाज करने से पहले आप अपने हाथ अच्छे से वाश कर लीजिए उसके आपके नेल्स कटे होने चाहिए ताकि बेबी को चुबेना और अब कोई भी फिंगर पर अगर आपने रिंग्स पहनी है उसे जरूर उतार दीजिए तो ब तो फिरिंट स्टार्ट करने से पहले आप यह जरूर चेक कर लेना कि जो यह घी हमने गरम किया था थंडा हो जाए तो यह थंडा हो चुका है तो मैं आप स्टार्ट करते हूँ और हो सके तो अगर आप टाइपर की जगा यह ऐसी लंग गोड पहना कर मालिश करें तो जादा अच्छा रहता है बच्चों को भी कमपटेबल फील होता है यह हमारी नानी दादी ऐसे बनाते थे बच्चों के लिए तो मैं भी यही पहनाती हूँ अपने बेबी को तो चलि कि अपने ख़से बच्चा मैं भी का उर अपสदब कर दोजिखे टी गादा बचल मैं नानी नानी खाल यहीटनि हूँ थादा कर दो झाल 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 झाल